नमस्कार। बच्चा बड़ा हो गया है, 10 से 12 या 13 साल का हो गया है, तो बच्चे को ये ज़रूरी नेसेसरी चीज़ें आप ज़रूर सिखाएं। इस उम्र में बच्चे की सीखने की ललक होती है। अगर 13 साल की उम्र से पहले अगर आप बच्चे को आपने ये चीज़ें सिखाई ना, तो बच्चे का कॉन्फिडेंस बहुत ही हेवी होगा। बच्चे की ग्रोथ दूसरे बच्चों से काफ़ी तेज होगी और आपका बच्चा दूसरों से काफ़ी स्मार्ट और इंटेलिजेंट होगा। तो 13 साल से पहले बच्चे को ऐसी क्या चीज़ें हैं जो सिखानी चाहिए जो उसके लाइफ के लिए बहुत अच्छी रहती है और वह जनरल नॉलेज भी अच्छा गेन कर सकता है। तो ऐसी क्या बातें हैं जो बच्चे को 13 साल की उम्र से पहले जाननी जरूरी है, सिखानी जरूरी है। क्लीनिंग, बच्चे को क्लीनिंग सिखाए। बच्चे को छोटे मोटे आपको उसको कहे कि उसका बेड व्यवस्थित करें, उस जहां वो पढ़ता है उसकी बुक्स व्यवस्थित करें, शूज़ साफ करें, छोटे मोटे कार्य बच्चे को देते रहें। अगर आप 13 साल की उम्र से पहले बच्चे को सिखाएंगे ना कि घर के छोटे मोटे काम वो कर ले, किसी मेहमान आए तो मेहमान को पानी पिलाना, उसका बेडरूम सही व्यवस्थित करना, उसकी किताबें व्यवस्थित करना, तो ये बच्चे में एक सेल्फ कॉन्फिडेंस डेवलप होगा और बच्चा अपने आप में कुछ करने की उसमें क्षमता पैदा होगी। बच्चे को पब्लिक ट्रांसपोर्ट का नॉलेज देवें। बच्चा अगर स्कूल जा रहा है, स्कूल पास ही है, तो धीरे धीरे बच्चे को कहे कि बच्चा सेल्फ बस में बैठे या ऑटो में बैठ के चला जाए, बच्चा स्कूल से वापस सेल्फ वापस आ जाए, बच्चे को कहीं बाज़ार में ले जाए, अगर बाज़ार पास ही है तो बच्चे को कभी-कभी अकेला भी भेजे, और बच्चा अगर खेलने जा रहा है, पास ही है खेल मैदान, तो बच्चे को अकेला भेजे या फिर ऑटो बस में बच्चे को अकेले भेजे। पब्लिक ट्रांसपोर्ट का नॉलेज बच्चे को देना शुरू कर दे 13 साल की उम्र में। धीरे धीरे बच्चे में कॉन्फिडेंस डेवलप होगा और वो कहीं पे भी फिर जब बड़ा होगा तो कहीं पे भी अकेला जा पाएगा, किसी की उसको ज़रूरत नहीं होगी। अगर आप शुरू में उसको पब्लिक ट्रांसपोर्ट का नॉलेज नहीं दोगे तो फिर जब बच्चा बड़ा हो जाएगा तब कहीं जाएगा तो उसको डर लगेगा, हर वक्त आपको उसके साथ जाना होगा, फिर वह अकेला कहीं नहीं जाएगा। बच्चे को कुकिंग की जानकारी दे। बच्चे को छोटी मोटी जैसे चाय बनाना है, उसके लिए दूध बनाना है या उसके लिए कोई नाश्ता बनाना है, तो बच्चे को छोटी मोटी कुकिंग की जानकारी दें। क्योंकि जब इस उम्र में बच्चे को क्यूरियोसिटी होती है, बच्चे को एक सीखने की ललक होती है, तो वो कुछ भी आप छोटी मोटी कुकिंग उसको सिखाओगे ना तो वो तुरंत सीख जाएगा। बच्चे को शॉपिंग करना सिखाएं। 13 साल की उम्र में धीरे धीरे बच्चे को अपने साथ में ले जाए। आप सब्जी खरीद में, खरीदने जा रहे हो तो बच्चे को साथ में ले जाए, कैसे बार्गेनिंग की जाती है, कैसे भाव ताव किया जाता है। अगर आप कोई कपड़े खरीदने जा रहे हो तो बच्चे को साथ में ले जाए, बच्चे की पसंद पूछे, बच्चे को भाव ताव करवाएं। तो इससे अगर आप बच्चे को साथ में ले जाओगे ना और बच्चे को शॉपिंग की हैबिट डालोगे ना, तो बचपन से ही आपका बच्चा बार्गेनिंग करना सीख जाएगा। होमवर्क, बच्चे को 13 साल की उम्र हो गई तो बच्चे को अकेले होमवर्क करने दे। पहले बच्चा छोटा था, आप साथ में बैठकर उसको होमवर्क कराते थे, हाँ अब भी आप करा सकते हो, लेकिन उसको आदत डाले, अकेले में पढ़ने की आदत डाले, उसको सेल्फ स्टडी करने की आदत डाले। हाँ उसको कोई प्रॉब्लम हो तो आप जाकर उसको बताएं, सिखाएं, लेकिन उसको कहे कि तेरे को होमवर्क करना है, अकेले होमवर्क करना है। ज़रूरी कॉन्टैक्ट नंबर उसको बताएं, उसको अपने बच्चे को अपने मम्मी पापा के बच नंबर उसको याद कराएं, दादा दादी के नंबर याद कराएं, पुलिस डिपार्टमेंट के नंबर याद कराएं, कैसे आग लग जाए तो आग डिपार्टमेंट को, फायर डिपार्टमेंट को फ़ोन करना है, उसके नंबर बताएं। कुछ ज़रूरी कॉन्टैक्ट नंबर बच्चे को याद होने बहुत ज़रूरी है 13 साल की उम्र से पहले पहले। बच्चा इस एज में, सीखने की एज में होता है। अगर इस एज में आप उसे ज़रूरी कॉन्टैक्ट नंबर बताओगे ना तो बच्चे के बहुत काम आएगा। मनी मैनेजमेंट, बच्चे को 13 साल की उम्र से पहले पहले बच्चे को सिखाए कि कैसे पैसा सेविंग किया जाए, कैसे पैसा बचाया जाए, और छोटी-छोटी आदतों में उसे पैसे का महत्व बताएं। बचपन में ही अगर आप उसे पैसे का महत्व बता दोगे ना तो वह आगे चलकर पैसे का महत्व समझ पाएगा और कभी भी गलत जगह वो पैसा खर्च नहीं करेगा। बच्चे को फर्स्ट एड की भी जानकारी दे। अगर मान लो आप घर पे नहीं हैं और बच्चे को छोटी मोटी कहीं लग जाए तो उसकी जानकारी भी बच्चे को दे। बच्चा ही घर पे ही उस पर ट्यूब लगा दे, या कोई भी टेबलेट है या फिर कोई भी टेबलेट ले ले, या फिर बच्चा कुछ भी अपने आप को एक बार व्यवस्थित कर ले। बच्चे को 13 साल की उम्र से पहले उसको फर्स्ट एड की भी जानकारी दे दे कि कहाँ कब उसको ज़रूरत पड़ सकती है। तैयार होना, बच्चा जब छोटा होता है तो उसको मम्मी पापा तैयार करते हैं। 13 साल की उम्र तक बच्चे को सिखाए कि सेल्फ तैयार कैसे हो। वह सेल्फ अपनी ड्रेस ले ले, सेल्फ अपनी ड्रेस चूज कर ले, उसे क्या शूज़ पहनने हैं, उसे क्या ड्रेस पहननी है, किस वक्त क्या पहनना है, ये बच्चे को सिखाने की कोशिश करें। 13 साल की उम्र में पहले पहले जब आप बच्चे को सिखाने की कोशिश करोगे ना तो धीरे धीरे 15, 16, 17 साल के तक के आपका बच्चा एक्सपर्ट हो जाएगा। आपको उसे कहने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी तो ये ड्रेस पहन स्कूल के लिए, ये पहन स्कूल के लिए, ये शूज़ पहन, वो सेल्फ डिपेंड हो जाएगा। बातों को शेयर करना सिखाए। 13 साल की उम्र में पहले बच्चों को सिखाए कि कैसे बातें शेयर करते हैं। बहुत से बच्चे क्या करते हैं, कुछ भी बात होती तो मम्मी पापा को नहीं बताते, अंदर ही अंदर रखते हैं। उनका मन में एक डाउट होता है कि यार मम्मी पापा को बताएंगे तो डांटेंगे। ऐसा ना करें। बच्चे में हैबिट डाले कि हर बात आपसे शेयर करें, और जब बच्चा हर बात आपसे शेयर करेगा ना तो बच्चे में कॉन्फिडेंस डेवलप होगा और उसका कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा। तो ये 10 बातें अगर आपने अपने बच्चे को सिखा ली 13 साल की उम्र से पहले पहले, तो आपका बच्चे का कॉन्फिडेंस आसमान छुएगा। आपके बच्चा दूसरों से काफ़ी आगे होगा और स्मार्ट और इंटेलिजेंट होगा।